बच्चों, पिछली वीडियोस में हमने जाना कि हमारे सौरमंडल में आठ ग्रह हैं और उनमें पृथ्वी भी एक ग्रह है जिस पर जीवन है। ये ग्रह एकमात्र ग्रह है जिस पर जीवन है और जिस पर हम रहते हैं। पृथ्वी के चारों ओर जो चक्कर लगाता है वो है चंद्रमा। चंद्रमा पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह है कि बॉल की तरह से दिखाई देता है और आसमान में चमकता है, लेकिन इसमें खुद में रोशनी नहीं होती। ये सूर्य के प्रकाश से ही चमकता है। पृथ्वी से चंद्रमा दूर है। ये दूरी पृथ्वी के व्यास का तीस गुना है।
स्टूडेंट्स, आपको पता ही है कि हमारी पृथ्वी लगभग गोल आकार की है। पृथ्वी के दो ध्रुव होते हैं, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव। पृथ्वी ध्रुवों पर थोड़ी चपटी तथा मध्य में थोड़ी उभरी हुई है। इस कारण यह पूरी तरह गोल नहीं है, बल्कि संतरे की तरह ऊपर व नीचे से थोड़ी पिचकी हुई है। पृथ्वी का यह वास्तविक आकार भू आभ जियोइड कहलाता है। भू आभ का अर्थ है पृथ्वी के समान आकार। स्टूडेंट्स, पृथ्वी आकार में बहुत बड़ी है, उसके मुकाबले में हम बहुत छोटे। पूरी पृथ्वी को एक साथ देखने के लिए हमें पृथ्वी का चित्र देखना होगा या पृथ्वी का कोई मॉडल, जैसे यह। स्टूडेंट्स, यह पृथ्वी का एक वास्तविक लघु प्रतिरूप या मॉडल है, इसे ग्लोब कहते हैं। आपके विद्यालय में भी ऐसा ही एक ग्लोब अवश्य होगा। आप इसे बार-बार ध्यान से देखिए, इस पर क्या-क्या चिन्ह बने हैं, क्या-क्या लिखा है, सब पढ़िए और पृथ्वी के बारे में अधिक से अधिक जानने की कोशिश कीजिए। स्टूडेंट्स, जब हम पृथ्वी पर किसी स्थान का निर्धारण आसपास के प्रसिद्ध स्थान जैसे मंदिर, पर्वत, नदी, समुद्र आदि के सापेक्ष करते हैं तो यह उस स्थान की सापेक्षिक स्थिति रिलेटिव लोकेशन कहलाती है। जैसे श्रीलंका भारत के दक्षिण में स्थित है। यहाँ श्रीलंका की स्थिति भारत के सापेक्ष बताई गई है क्योंकि हम विश्व के मानचित्र पर या ग्लोब पर भारत को आसानी से पहचान सकते हैं और भारत को जल्दी से पहचान कर उसके दक्षिण दिशा में देखेंगे तो श्रीलंका भी आसानी से पहचाना जाएगा। परंतु जब हम पृथ्वी पर किसी स्थान का निर्धारण बिना किसी प्रसिद्ध स्थान, पर्वत, नदी, समुद्र आदि के करते हैं तो उसे उस स्थान की वास्तविक स्थिति एब्सोल्यूट लोकेशन कहते हैं। पृथ्वी पर किसी स्थान की वास्तविक स्थिति का निर्धारण एक काल्पनिक रेखा जाल ग्रिड द्वारा किया जाता है।
इन काल्पनिक रेखाओं को अक्षांश, लैटिट्यूड और देशांतर, लॉन्गिट्यूड रेखाएँ कहते हैं। आइए अक्षांश और देशांतर के बारे में विस्तार से जानते हैं। स्टूडेंट्स, आप जानते हैं कि पृथ्वी अपने काल्पनिक अक्ष पर घूमती है। यह अक्ष पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव एवं दक्षिणी ध्रुव से होकर गुजरता है। पृथ्वी लगभग गोल आकार की है, अतः इस पर ऐसा कोई किनारा नहीं है जहाँ से किसी स्थान की दूरी मापी जा सके। किंतु पृथ्वी पर उत्तरी ध्रुव एवं दक्षिणी ध्रुव के रूप में दो ऐसे निश्चित बिंदु हैं जहाँ से किसी स्थान की वास्तविक स्थिति का पता लगाया जा सकता है। स्टूडेंट्स, विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा एक और काल्पनिक रेखा है जो दोनों ध्रुवों से बराबर दूरी पर है। यह पृथ्वी को मध्य यानी कि बीच में से चारों ओर से घेरे हुए है। यह रेखा पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटती है। भूमध्य रेखा के ऊपर का यानी उत्तरी भाग उत्तरी गोलार्ध कहलाता है। इसी प्रकार भूमध्य रेखा के नीचे वाला भाग यानी दक्षिणी भाग दक्षिणी गोलार्ध कहलाता है। किसी बिंदु या स्थान की भूमध्य रेखा से उत्तर या दक्षिण की कोणीय दूरी की माप को अक्षांश कहते हैं। स्टूडेंट्स, भूमध्य रेखा से ध्रुवों तक पृथ्वी के चारों ओर स्थित सभी वृत्तों को अक्षांश वृत्त कहते हैं। ये यदि एक एक अंश के अंतर पर अक्षांश रेखाएँ खींची जाएँ तो मानचित्र पर इनकी कुल संख्या एक होगी। आइए अब अक्षांश रेखाओं के बारे में कुछ महत्वपूर्ण और याद रखने वाली बातें जानते हैं। स्टूडेंट्स, भूमध्य रेखा के ऊपर यानी कि उत्तरी गोलार्ध में जितनी भी अक्षांश रेखाएँ स्थित होती हैं वो सभी उत्तरी अक्षांश कहलाती हैं। इसी प्रकार भूमध्य रेखा के नीचे यानी कि दक्षिणी गोलार्ध में जितनी भी अक्षांश रेखाएँ स्थित होती हैं वो सभी दक्षिणी अक्षांश कहलाती हैं। स्टूडेंट्स, कुछ अक्षांश बहुत अधिक महत्वपूर्ण हैं। पहचान की दृष्टि से उनके अलग नाम भी रखे गए हैं, जैसे शून्य अंश अक्षांश। यह पृथ्वी के बीचों बीच है, इसलिए इसे भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा भी कहते हैं।
साढ़े तेईस अंश उत्तरी अक्षांश। यह भूमध्य रेखा के ऊपर उत्तरी गोलार्ध में साढ़े तेईस अंश के कोण पर स्थित बिंदुओं से मिलकर बनी है, इसलिए इसे साढ़े तेईस अंश उत्तरी अक्षांश कहते हैं तथा इसे कर्क रेखा का नाम दिया गया है। यह कर्क रेखा भारत के बिल्कुल बीचों बीच से होकर जाती है। साढ़े तेईस अंश दक्षिणी अक्षांश। इसी प्रकार भूमध्य रेखा के नीचे दक्षिणी गोलार्ध में साढ़े तेईस अंश के कोण पर स्थित बिंदुओं से मिलकर बनी रेखा को साढ़े तेईस अंश दक्षिणी अक्षांश कहते हैं। इसे मकर रेखा का नाम दिया गया है। साढ़े छियासठ अंश उत्तरी अक्षांश। उत्तरी गोलार्ध में साढ़े छियासठ अंश पर बनी अक्षांश रेखा को आर्कटिक रेखा कहते हैं। साढ़े छियासठ अंश दक्षिणी अक्षांश। दक्षिणी गोलार्ध में साढ़े छियासठ अंश पर बनी अक्षांश रेखा को अंटार्कटिक रेखा कहते हैं। ये थी अक्षांशों के विषय में कुछ महत्वपूर्ण बातें।
हम किसी स्थान का अक्षांश और देशांतर दोनों को एक साथ बताते हैं, तभी उस स्थान की वास्तविक लोकेशन बताई जा सकेगी। तो आइए अब हम देशांतर के बारे में जान लेते हैं। जिस प्रकार पृथ्वी पर लेटी हुई अक्षांश रेखाओं की कल्पना की गई है, उसी प्रकार कुछ खड़ी हुई रेखाओं की भी कल्पना की गई है और ये सभी खड़ी रेखाएं उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव से होती हुई जाती हैं। इसका अर्थ यह हुआ कि ये सभी खड़ी रेखाएं, जिन्हें हम देशांतर कहते हैं, ध्रुवों पर जाकर मिल जाती हैं। और जिस प्रकार सभी अक्षांशों का आधार भूमध्य रेखा अर्थात ज़ीरो अंश अक्षांश रेखा को माना गया है, उसी प्रकार लंदन शहर के निकट ग्रीनविच नाम के स्थान से जो देशांतर रेखा गुजरती है, उसे ज़ीरो अंश देशांतर माना गया है। यही रेखा देशांतर रेखाओं को मापने के लिए आधार रेखा का कार्य करती है। ज़ीरो अंश देशांतर को प्रधान देशांतर प्राइम लॉन्गिट्यूड या प्रधान याम्योत्तर प्राइम मेरिडियन या ग्रीनविच रेखा भी कहते हैं।